સામાજિક કાર્યકર શિવ ઓમ મિશ્રાએ ડિસેબલ વેલફેર ટ્રસ્ટની મુલાકાત લીધી હતી, જ્યાં તેમણે દિવ્યાંગ બાળકો સાથે મિલાપ કરી સંસ્થાના પ્રમુખ ડોક્ટર કન્નુભાઈ ટેલરની કામગીરીને બિરદાવી હતી.
मानवता ही मेरा मंदिर, मैं हूँ उसका एक पुजारी। है विकलांग महेश्वर मेरे, मैं हूँ उनका कृपा भिखारी। इस उक्ति को साकार करने वाले आज भारत के एक महापुरुष। कहा जाता है कि व्यक्ति शरीर से भले दिव्यांग हो, परंतु मन से न दिव्यांग हो। और जो व्यक्ति मन से दिव्यांग न होता है और उसके बाद सृष्टि का जो सर्जन होता है वह कैसा होता है, आज उसका साक्षात एक उदाहरण, एक दृष्टांत हमें सूरत के डिसेबल वेलफेयर चैरिटेबल ट्रस्ट में आकर के मिला। कक्षा एक से लेकर के बारह तक के बच्चों से और उसके बाद कॉलेज के बच्चों से भी हम लोगों ने मुलाकात की और ईश्वर की ऐसी ऐसी दिव्य रचनाएं और उसके बाद हमारे बाबूजी का जो पराक्रम, जो उनकी मेहनत आज बच्चों के गुण के अंदर झलक रही है, यह वास्तव में एक ईश्वर की श्रेष्ठ रचना है। इसे देख करके आंखों में आंसू आ जाता है कि व्यक्ति क्या से क्या कर सकता है। ऐसे व्यक्ति जो पूर्ण रूप से डिसेबल हैं और उनके द्वारा यहाँ पर जो की जाने वाली गतिविधियाँ हैं वह एक श्रेष्ठ उदाहरण है। और आज यहाँ आकर के हमें एक पॉजिटिव एनर्जी मिली, बहुत कुछ सीखने को मिला और यहाँ आकर के एक अपनेपन का एहसास हुआ, अपने भाइयों से मिल करके, यहाँ के स्टाफ से मिल करके, सहयोगियों से मिल करके बहुत ही अच्छा लगा। देखिए, अयोध्या में अभी कुछ समय पहले ही इसका निर्णय आया माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के अनुसार विगत तीन महीनों के अंदर एक ट्रस्ट की रचना कर और उसके बाद मंदिर के निर्माण के कार्य को आरंभ किया जाना था, परंतु कुछ सीए और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर का जो कानून आया, इसके कारण कुछ देश की व्यवस्थाओं में बाधा उत्पन्न हुई, जिसका कारण ट्रस्ट का कार्य थोड़ा कुछ समय के लिए पेंडिंग रहा, परंतु जल्द ही ट्रस्ट बनने के बाद उन उस कार्य को आगे बढ़ाया जाएगा और जल्द ही देशवासियों को बीजेपी की सरकार की ओर से एक भव्य राम मंदिर की सौगात दी जाएगी। इस चैनल के माध्यम से मैं सभी देशवासियों को संदेश देना चाहता हूं कि हमारे एक देश के एक सच्चे महापुरुष ऐसे पूज्य कनु काका जी के साथ जुड़ करके, डिसेबल वेलफेयर ट्रस्ट से जुड़ करके देश की सच्ची सेवा करने का अवसर हम सबको मिला है। मैं अनुरोध करता हूं सबसे कि ज़्यादा से ज़्यादा इस संस्था से जुड़ें, सहयोग करें और मजबूत बनाएं इस कार्य को।